सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम नमः शिवाय। एक अगस्त पूर्णिमा के दिन अपने शरीर का कैसा भी रोग समाप्त करने के लिए 21 शमी पत्र का ये उपाय जरूर कीजिए। इसमें आपको शमी पत्र ही लेने होंगे, शमी पत्र के अलावा और कोई पत्र नहीं लीजिएगा। अब आपको क्या करना होगा, 21 शमी पत्र लीजिए। 21 शमी पत्र को आपके सीधे हाथ में रखकर भगवान शंकर के शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर दीजिए शिव मंदिर में जाकर। शिव मंदिर कब जाना है? पूर्णिमा के दिन प्रदोष काल में आपको शिव मंदिर जाना है। प्रदोष काल में शिव मंदिर जाइए और जो 21 शमी पत्र हैं उन शमी पत्रों को अपने हाथ में लेकर भगवान शंकर के शिवलिंग पर समर्पित कर दीजिए। थोड़ी देर वो शमी पत्र वहीं समर्पित रहे, आप मंदिर में बैठ जाइए शिवलिंग के सम्मुख में। उसके बाद में आपको क्या करना है, एक शमी पत्र उन 21 शमी पत्र में से उठा लेना है। इस बात का ध्यान रखना कि शमी पत्र 21 ही होने चाहिए, ना 21 से कम हो ना 21 से ज़्यादा हो। अब आपको एक शमी पत्र उठा लेना है। एक शमी पत्र को उठाने के बाद में उसको घर लेके आइए और अगले दिन से, यानी कि अगले दिन से आपको जो शमी पत्र है उसमें जो छोटी-छोटी पत्तियां हैं, जैसा कि आप ये स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें छोटी-छोटी पत्तियां हैं शमी पत्र में, तो ये एक छो-, एक एक छोटी-छोटी पत्तियां आपको तोड़नी है प्रतिदिन। जैसे कि आज आपने उपाय किया, कल सुबह आपको बिल्कुल भूखे पेट सुबह उठते ही शमी पत्र जो लेकर आए उसकी एक छोटी सी पत्ती तोड़नी है, इसको खा लेना है। फिर अगले दिन फिर एक छोटी सी पत्ती तोड़िए ये वाली, फिर खा लीजिए। फिर उसके अगले दिन ये वाली पत्ती तोड़िए, फिर खा लीजिए। तो इस प्रकार से आपको ये शमी पत्र की पत्तियाँ खानी है। अब जैसे इस शमी पत्र में एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, कुल दस पत्तियाँ हैं छोटी-छोटी, तो ये दस दिनों तक खानी होगी। आप जो शमी पत्र लेके आएंगे उस शमी पत्र में जितनी पत्तियाँ हों, आठ नौ दस ग्यारह या सात, उतने दिनों तक वो पत्तियों को तोड़ तोड़ कर खाना है। सुबह उठकर भूखे पेट और कुछ नहीं खाना, पहले वो पत्ती खानी है आपको छोटी सी। यदि आप ये उपाय कर लेते हैं तो जो भी आपकी बीमारी और समस्या होगी वह पूर्णतः समाप्त हो जाएगी। सभी भक्तों को श्री शिवाय।